जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। तो यहाँ पर देखिए रेल मंत्री जी का बयान है और रेलवे पर रेल मंत्री जी क्या बोले और यहाँ जो भर्तियाँ हैं उन पर रेल मंत्री जी क्या बोले, तो पूरा ब्यौरा यहाँ पर इस पेपर में दिया गया है। आज के न्यूज़पेपर की ये कटिंग है, प्रॉपर न्यूज़पेपर जो हमारे घर पर आता है दैनिक भास्कर, उसका ही ये कटिंग है। वहाँ से फ़ोटो क्लिक करके हम आपके लिए ये वीडियो बना रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रेलवे से जुड़ी हर एक खबर, हर एक चीज़ को हम सबसे पहले आपके सामने लेकर आते हैं। तो इसीलिए हर एक अपडेट को सबसे पहले पाते रहने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले आपको उसकी सूचना मिल सके। तो चलिए चलते हैं अब अपने वीडियो के ऊपर। अब यहाँ पर देखिए रेल मंत्री वैष्णव राजस्थान में, यानी कि कल राजस्थान में आए थे रेल मंत्री वैष्णव जी और एक सौ तिरानवे अभ्यर्थियों को सौंपे नियुक्ति पत्र। और फिर कहा गया है कि दक्षिण में मेड़ता लाइन मांगी, रेल मंत्री बोले ब्रह्मा जी से प्रार्थना की है, पीएम को अर्जी दूंगा। अब यहाँ देखिए पहले इसको पढ़िए फिर हम यहाँ पर चलेंगे। तो पहले इसको पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कहा है रेल मंत्री जी ने कि राज्य सरकार पर कटाक्ष, पेपर लीक व भ्रष्टाचार होते हैं। अजमेर में रेल मंत्री सीआरपीएफ ग्रुप टू में रोजगार मेले में शामिल हुए, एक सौ तिरानवे अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपे और राजस्थान सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि केंद्र का लक्ष्य 10 लाख लोगों को रोजगार देने का है। भर्तियां पारदर्शिता से हो रही हैं, लेकिन कुछ राज्य सरकारें ऐसी हैं जहां पेपर लीक होते हैं, भ्रष्टाचार होते हैं और युवा निराश हैं। फिर यहाँ पर देखिएगा कि केंद्रीय रेल संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव मंगलवार को अजमेर के पुष्कर आए। पुष्कर में उन्होंने ब्रह्मा मंदिर में आरती व दंडवत प्रणाम किया। ब्रह्मा घाट तक पैदल चलकर पुष्कर सरोवर की पूजा की। ब्रह्मा मंदिर के पुजारी कृष्ण गोपाल वशिष्ठ व सरोवर की पूजा कराने वाले तीर्थ पुरोहित संजय पराशर ने दक्षिणा में पुष्कर मेड़ता रेल लाइन मांगी। इस मुद्दे पर रेल मंत्री ने कहा, पुष्कर मेड़ता को जोड़ने वाली रेलवे लाइन का काम शीघ्र शुरू हो, काम जो है वो शीघ्र शुरू हो, इसके लिए महाप्रभु से प्रार्थना की है। यहाँ से लौटते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समक्ष इसकी अर्जी रखूंगा। विश्वास है कि वे शीघ्र इसकी मंजूरी देंगे। हालांकि उन्होंने कहा कि सर्वे पूर्ण हो गया है, अब एस्टिमेशन कर व डीपीआर अप्रूवल कराकर काम शुरू कराया जाएगा। तो ये सारी खबरें थी और हर एक खबर आप तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ क्या-क्या चीज़ें चल रही है। तो यहाँ पर देखिए 193 कैंडिडेट है जिन्हें कि यहाँ नियुक्ति पत्र सौंपे गए थे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।